हलो फ्रेंड्स, कीमत पर विचार करने का समय न था, अतेव वे सिटी कोटवाल से मिलकर जिससे उनकी बड़ी घनिश्टता थी हीरा लाल को अपनी जमानत पर छुड़ा लाए, बूंदों के साथ ही 9 रुपए दे कर वकील सहाब ने हीरा लाल को कचेहरी भेजा और स्वैम भी कचेहरी गए, किन्तु दिन भर उनके मस्तिश्ट में ये बात फिरती रही कि 2000 रुपए कीमत के बूंदे आखिर इसकी स्री के पास कहा से आए, इन बूंदों के साथ कौन सा कैसा रह से चिपा है, वकील सहाब एक बार जानने के लिए उतकंटी थोटे, हीरासत से बाहर आते ही हीरालाल ने जुक कर वकील सहाब के पैर चो लिए, अभी तक वो वकील सहाब को केवल अपनी नौकरी के ही कारण न चोड़ सकता था, किन्तु आज से तो वो उनका भक्त भी हो गया, और उसने मनहिमा निश्चे किया कि चाहे इनके साथ रहकर मुझे अनेक विपत्या ही क्यों न उठानी पड़े, परन्तु अब इस देवता आदमे का साथ आजन में न चोड़ूंगा, शाम को बुंदो को लिए, शाम को बुंदो को लिए हुए वकील सहाब के ऐसान के भार से दबा हुआ घर लटा, जेब से बुंदे निकाल कर पतने के साम ने रख दिये, कमला ने उठ्सुकता पुरवक पूछा, क्यों पसंद नहीं आए, हीरा लाल बोला, वाह, पसंद क्यों नहीं आए, इतने अच्छे बुंदे और पसंद नहीं आते, बनने को भी दे दिये गए, कमला बोली, बुंदे बनने को दिये, पर मैं तो ये कहना मदरास के बने हैं, जब मैं बहुत चोटी थी, तब हम लोग बाबु के साथ मदरास गए थे, वही मा के लिए बाबु ने इसे करेदा था, हीरा लाल बोला, शायद यही बात होई होगी, जब सुनारों ने बनाने से इंकार कर दिया होगा, तब ही वकील सहाब ने लोटाया हुआ, सब लोग शहर छोड़ छोड़ कर बाहर जोपड़ी बना कर या बंगलों पर रहने के लिए निकल गए, वकील सहाब ने अपने बंगले में नौकरों की एक कोटरी में हीरा लाल को रहने की जगधे दी, एक हाते में रहते हुए संभवता दो-तीन महीने बीद गए, क पिये थी, साधारन सुन्दर थी, पर स्वभाव जरा रुखा था, वे मोके मोके पर ही हस्ती थी, साधारन लोगों से वह बादचित भी कुछ कम करती थी, उन्हें अपने धन, विद्या और एक प्रतिश्टित परिवार की कन्या होने का गर्व था, अपने आश्रित एक मु हिंद्य सुन्दरी थी, खूब गोरा रंग, आकर्श काखे, पतले-पतले लाल ओट, जिन पर सदा हसी खेलती रहती, वह बड़ी नम्र और मिलनसार थी, पड़ी लिखी बहुत साधारन थी, हिंदी की पुस्तकों के अथिरिक्त चिठ्थी पत्री लिख पड़ लेती थी, अंग्रेजी के कोई-कोई अक्षर पहचान लेती थी, फिर भी उसे व्यवार घ्यान और ग्रु कार्य में कुशल थी, साधारन से साधारन कपडों को भी ढ़ंग से पहनना जानती थी, कि वह उसके श्रीर पर मुल्यवान जान पड़ते, 20 साल की उमर होने पर भी 14 साल की किशोरी जान पड़ती उनके स्वबाव में एक प्रकार की लापरवाई और अलडबन था जो इस बात का साक्षी था कि इसने भी अपने जीवन में कभी अच्छे दिन देखे है जिस दिन से कमला को मालूम हुआ कि हीरा देवी ने उसके येरिंग मंगवाए और पैसन किये है उनसे मिलने के लिए कमला की उच्छुकता और भी बढ़ गई एक दिन दोपर को वो हीरा देवी से मिलने गई जिसकी सूचना हिरालाल ने अपने मालकिन को पहले से ही दे रखी थी बरामदे में एक चटाई पड़ी थी कमला उसी पर बैठ गई साधारन आव भगत के बाद हिरा देवी पास पड़ी हुई कुर्सी पर बैठ कर एक मासिक पत्रिका के पन्ने उलटने लगी बीच बीच में वह कमला की बातों का उत्तर भी देती जाती थी उन्होंने अपने किसी भी व्यवार से यह प्रकट नहोंने दिया कि कमला के आने से उन्हें किसी तरह की प्रसनता हुई प्रत्युत उन्होंने यही प्रकट किया कि उसके आने से उनके काम में कुछ विग नहीं पड़ा उनके मूग के भाव से कुछ ऐसा प्रकट हो रहा था जैसे उन्हें कमला के रूप और लावन्य से इर्शा हो रही हो कमला एक साधारण जावदानी की कड़ी हुई गुलाबी रंग की साड़ी और वैसा ही बलावस पहने थी हातों में तीन-तीन काच की चूड़िया और कानों में वही हीरे के एरिंग चमक रहे थे वह इस आशा में थी कि हीरा देवी यदी कुछ भी उसके बूंदे के विशे में पुझेगी तो वह बातों ही बातों में उन्हें बतला देगी कि यद भी इस समय दिनों के फेर से वह उनके मुंशी किस्त्री है किन्तु वह भी किसी समय बड़े घर की लड़की थी और उसने भी अच्छे दिन देखे है उसके पास एक नहीं अनेख जेवर थे इन बुंदों की तरह किन्तु हीरा देवी ने उसके साथ बातचित करने में जो उदासींता दिखलाई उससे कमला के आत्मसमान को धक्का लगा वह यहां आग्ये पच्टा रही थी वह उटकर घर जाने की आग्या लेने ही वाली थी कि इसी समय हिरा देवी किसी कारेवश कुछ देर के लिए भीतर चली गई कमला को रुख जाना पड़ा वो वही चटाई पर बैठी उसी मासिक पत्रिका के पन्ने रटने लगी इसी समय वकील साहब ने घर में प्रवेश किया कमला वकील साहब को पहचानती थी किन्तु वकील साहब उसे न जानते थे कमला उटकर खड़ी हो गई वह कही चिप जाने का स्थान टूडने लगी इधर वकील साहब को एक समरांत महीला को इस तरह बरामदे में चटाई पर बैठाना कुछ अपमान जनक मालम हुआ पहले तो वो उल्टे पाव बाहर लोट जाने वाले थे परंतु न जाने क्या सोचकर उन्होंने कमला को संबोधन करके कहा आप यहां बाहर क्यों बैठी है आईए ड्रॉइंग रूम में बैठी है मैं उन्हें बुला लेता हूँ कमला कुछ न बुली चित्र चाया की तरह वकील साहब के पीछे पीछे जाकर ड्रॉइंग रूम में बैठ गई सच बात तो यह थी कि हिरा देवी की तरफ से इतना निरादर और वकील साहब के द्वारा इतना आदर दोनों के विवार में इतना अंतर देखकर कमला कुछ विस्मित सी हो गई वकील साहब ने अंदर जाकर पत्नी से कहा और फिर बाहर आकर बैठ गए हिरा देवी ने समझा कि कोई और मिलने आया है इसलिए वह अपने कपड़े बदलने लगी कपड़े बदलकर रसोईयों को चाय तयार करने के लिए कहकर वह ड्रॉइंग रूम में आई किन्तु वह किसी और को नहीं कमला कोई पती के साथ खुले मूँ मखमला कोच पर बैठे देखकर हिरा देवी के शरीर में आग लग गई वह कुछ बोली नहीं रुखे भाव से आकर वही दूसरे कोच पर बैठ गई उनके आते ही कमला उटकर खड़ी हो गई और उनकी और लक्ष करके कहा अब आग गया दीजे मैं घर जाओ हिरा देवी के कुछ बोलने के पहले ही वकिल साहब बोल उठे बैठिये चाय तयार हो रही है चाय लेके जाईए एक तिर्व दुष्टी से पती की ओर देखकर हिरा देवी ने कमला से कहा हाँ चाय पी के ही जाना तयार तो हो ही गई है पर कमला रुकी नहीं कमला की सुंदर्दा की चाप वकिल साहब के रुदय पर प्रथम दुष्टी में ही पढ़ गई इसलिए वह सब की नजर बचा कर कभी कभी कमला के मूँ की ओर देख लिया करते थे किसी बुरे भाव से नहीं बेस सौंदर्यों पासक थे प्रतेक सुंदर्वस्तु को देखना उनकी दुष्टी में आवश्यक था शिष्टा चार के तौर पर कमला के जाते समय हीरा देवी ने उसे कभी कभी आते रहने के लिए कहा कमला इस गुपा के लिए उन्हें धन्यवाद देकर अपने घर गई कमला के जाते ही पत्नी पर तिरसकार सुचक दुष्टी डालकर वकिल साहब ने कहा ये कौन थी? वहाँ चटाई डालकर बैठा दिया इतना बड़ा ड्रॉइंग रूम किसलिए है? हीरा देवी भी उसी भाव से तिरस्वर में बोली तो तुम क्या चाहते हो कि मैं नौकरो चाकरो को भी अपने साथ ही कुरसी पर बठाया करू यह तो तुम ही से होगा मैंने तो यह नहीं सीखा फिर भी अब वाद विवाद करने का क्या तात्परी है? जब तुमने उसे बुलाकर अपने पास कुरसी पर बैठा ही लिया था वकील सहाब ने उसुक्ता से पूछा नौकर चाकर? नौकर चाकर से तुम्हारा क्या तात्परी है? हीरा देवी ने रुखाई से कहा यह मुशी की ही तो स्त्री थी ना? नौकर चाकर नहीं तो क्या? मेरी हमजोली है वकील सहाब कुछ नम नहो कर बले मुशी की ही स्त्री से ही हीरालाल मेरा मुशी है उसकी स्त्री तो नहीं है उसके साथ तुम्हें नौकरों का सब भरताओ कदापी न करना चाहिए जो सम्मान करना जानता है वो सम्मान पाता भी है फिर गरीबों का सम्मान तो धनीकों से अधिक करना चाहिए यदि तुम उसे अपने साथ पहले से ही ड्रॉइंग रूम में लेकर बैठती तो तुम्हारे सम्मान में कुछ भी अंतर ना आता तुम्हारे विशे में वो उचे विचार लेकर ही जाती हीरा देवी अब जुझला उटी क्यों तंक ये जा रहे हो मुझसे नहीं बन पड़ता तुमने तो करही दिया फिर अब अफसोस किस बात का और इतने पर भी संतोश नहो जाके उसके आसू पोचाओ मुझे कोई शिकायत नहोगी कहकर हीरा देवी उटकर दुसरे कमरे में चली गई मेज पर चाय ठंडी हो रही है उस तरफ न वकील सहाब का ध्यान था और न हीरा देवी का हीरा देवी के जाते ही वकील सहाब ठके हुए से एक कोच पर लेड गए बाद बाद पर वो पत्नी के वाद विवाद और दर्ग से ठक गए थे विवाद से पहले जब उन्हें मालूम हुआ कि उनकी भावी पत्नी ग्रजुट है संस्कूरूत में कात्य दिर्थ है तो उन्हें न जाने कितनी प्रसनता हुई थी उन्हें अपने कलपना जगत में हैं उन्होंने अपने एक छोटे से सोने के संसार को देखा जिसमें सहयोग से गुरुहस्ती नंदन वन हो जाती है इसी सूसु अपन को देखते देखते वे विवाद के बंदन में बन गए और उन्होंने अपने भागी की सराना की पत्नी से अधिक संकोच और शील की मात्रा उनके ही सुभा में थी जिसकी कारण वह पत्नी से कभी कुछ कह सुन न सकते थे और कहते भी तो कैसे हीरा देवी आखिर उनसे किस बात में कम थी वे वकील थे हीरा देवी भी कुछ दिनों तक पटना के गल स्कूल में प्रिंसिपल रह चुकी थी वकील सहाब बी ए एलल बी थे तो हीरा देवी बी अबी टी थी विद्या, डिग्री या रुपया कमाने की कला वकील सहाब से हीरा देवी किसी बात में तिल भर कम न थी फिर उनसे वह किस बात में दपती और दपती भी कैसे उन्होंने स्त्रियों के समान अधिकार पर बड़े-बड़े लेख लिखे थे और तर्क के द्वारा यह सिद्ध कर दिया कि स्त्रियों और पुरुष का प्रतेक भात में समान अधिकार है किंदू साहब से कोई पूशता इस समान अधिकार का परिणाम उनके हक में कैसा सिद्ध हुआ वे तो जानते ही न थे कि ग्रहस्त सुख कैसा होता है वे तरस रहे थे हिरा देवी उनके लिए एक मित्र की तरह थी बाकी घर का सारा काम तो नौकर करते थे हिरा देवी भी ग्राजुएट थी वे इन छोटी-छोटी बातों में अपने अमुल्य समय को नश्ट न कर सकती थी और न कभी वकील साहब की हिमत पढ़ती कि उनसे किसी काम के लिए कहते सौग की जगह दो सो खर्च हो जाता पर एक दिन भी उन्हें अच्छा भुजन ने मिलता वैसे तो सामने थाली में कई चीज़े होती पर सब बेस्वाद, नीरस, जैसे तिसे पेट भरते थे हिरा देवी पहली ही बार गर्भवितिव हुई थी प्रसव के लिए उन्होंने अपनी माता के पास जाना उचीद समझा वकील साहब ने इसे ज़्यादा ठीक समझा क्योंकि यहाँ इनके घर दुसरी कोई स्री थी ही नहीं हतेव गर्भ के छटे मास में ही हिरा देवी अपनी मा के घर चली गई एक दिन केचेरी से लौटकर वकील साहब चाह के लिए बैटे ही थे कि हीरालाल एक थाले में कुछ मिठाईया जो एक सुन्दर बेल बुटेदार रुमाल से ढकी थी लेकर आया बुला घर में बनाया था तो मैंने कहा थोड़ा सा आपके लिए भी ले चलू बहुजी तो है नहीं अब आपके लिए कौन बनाता होगा वकील साहब ने मनही मन सोचा ये थी ही तो कब बनार के खिला देती थी प्रकट में बोले क्यों तकलिफ की हीरालाल महराज तो महराज तो बना ही दिया करता है जो कुछ मैं चाहता हूँ हीरालाल ने धीरे से थाली को मेज पर रखकर रुमाल हटा लिया फिर बोला वकील साहब ये सब ये पकोड़िया खाईए अभी बन रही है कुल गरम है और चाय के साथ आपको अच्छी भी लगेगी वकील साहब पकोड़ियों के चोकेन थे तश्टरी की सब पकोड़ि साफ कर गए हीरालाल शर्माया शायद वो बहुत कम लाया था खाने के बाद बुले दरसल हीरालाल बहुत अच्छी पकोड़िया बनी है बागी मिठाईया भी बहुत अच्छी है क्या तुमारे घर की बनी है हिरालाल प्रसन्न हो के बुला हाँ सरकार हम लोग तो बाजार की मिठाई खाते ही नहीं वह तो सब अपने हाथ से बना लेती है सस्ती की सस्ती पढ़ती है और बाजार से अच्छी भी रहती है वकील साब बुले मालूम होता है कि भोजन बनाने में बड़ी चतूर है पर वह तो मिर्जापूर तरफ की है देहाथ की लड़कियों को तो मैंने भोजन की कला में निपुन कहीं नहीं देखा हिरालाल बुला दीनों का ही फेर समझ ये वकील साब यह मुंशी नवल किशोर राय की लड़किये है एक ही राट डाकों ने ऐसा जबरदस डाका डाला कि इनका सब कुछ लूट ले गए इन्हें अपनी मां के साथ जाफर मामा के घर मिर्जापूर में रहना पड़ा देहाथ में रही तो क्या हुआ इनकी मां बहुत चतूर थी उन्होंने ही इन्हें सब कुछ सिखाया उन कान के बुंदों के अधिरिक मोतियों का एक चंद्रहार भी उसके पास है वकील साब मैं क्या बताओ उसके हाथ में जैसे जादू है मामूरी दालभाद भी बनाती है पर इतना स्वादिष्ट की क्या बताओ वकील साब आश्चरे से बोले अच्छा यह मुंशी नवलकिशोर राय की कन्या है वह तो इलाबाद के बड़े भारी वकीरों में से थे तब ही यह इतनी चतूर है हिरालाल ने प्रसनता का भाव जाहिर करते हुए का वकील साब गुस्ता की माफ हो एक अर्स करता हूँ आप कल सवेरे मेरे जोपड़े में ही भूजन कीजिए हम गरीबों के भूजन का स्वाद भी लीजिए वकील साब को अपने मुंशी के यहाँ भूजन करना जरा उचित न मालम हुआ बोले क्यों तकलिफ करते हो हिरालाल यह जो इतनी चीजे लाए हो यही मेरे कल तक के लिए काफी है फिर क्यों तकलिफ करते हो हिरालाल बोला इसमें तकलिफ की क्या बात है वकील साब उसका स्वभाव तो ऐसा ही है कि अगर दस खाने वाले आ जाए तो उसे दुनी खुशी होती है सुस्ती तो उसमें नाम की नहीं है और खाने वालों को खिला बिला के चाहे उसके खाने के लिए एक और भी न वचे उसे बड़ा संतोश होता है वकील साहब बोले अच्छा बोजन तो तुमारे घर का मैं स्विकार कर लेता हूँ पर मैं वहाँ खाने न आ जाऊंगा तुम खाना यही ला देना हिरालाल कुशी कुशी अपने घर गया वकील साहब कपड़े पहन के कलब गए कलब से उस दिन वकील साहब जल्दी ही लोटाए उनका जी वहावी ने लगा एक अजीब तरह की परिशानी उन्हें तंकिये डालती थी बोजन के लिए महाराज पूछने आया कई बार पूछने पर जैसे सोती सोती चौक कर उनने जवाब दिया नहीं महाराज इस नहीं का अर्थ कुछ भी ने लगा सका दुबारा फिर पूछा साहब भोजन लाओ क्या वकील साहब जल्ला उठे बोले अभी कहा था ना मत लाओ क्या एक बार के कहने से नहीं समझ सकते महाराज चुपचाप चला गया उस दिन किसी की हिम्मत वकील साहब से बोलने की न हो सकी किन्तो नौ बजे रात को फिर हिरालाल दर्वाजा खटकटाता हुआ पहुचा वकील साहब इतने रात को उसके आने का कारण समझ गए फिर भी और दिनों की तरव वे उसे जुड़क न सके बलकि आदर के साथ बठाया और नवरता से बोले क्या है हिरालाल मालूम होता है कि आज पीने के लिए नहीं है कुछ हिरालाल हस पड़ा और बोला सरकार जब तक आपके पास हो मुझे क्या तकलिफ हो सकती है जब मेरे पास न रहेगा आपके पास आऊंगा अच्छा ये बात है कहते हुए वकील साहब ने दो रुपे जेब से निकाल कर फेक दिये आज पहली बार हिरालाल को बिना किसी प्रकार की जिग जिग किये पीने के लिए इतनी आसानी से रुपया मिल गया रुपया तो वह सदा ही ले लिया करता था किन्तु घंटो माता पच्ची के बाद वकील साहब के इतने शिगर रुपया निकाल कर देने का आर्थ उसने लगाया उस दिन की अत्याधिक आमदनी रुपय उठाते उठाते मालूम होता है आज खूप आमदनी हुई है वकील साहब रुपय हो तो दो तीन और दे दो न घर में खर्श के लिए बिलकुल नहीं है वकील साहब बोले अच्छा तुम्हें दो दे दिये तो तुम लालश में पढ़ गए हिरालाल नमरता से बोला नहीं वकील साहब घर में तंगी न होती तो मैं कभी न मांगता आप तो मुझे जानते हैं बस मुझे पीने भर को मिल जाए फिर मुझे कुछ न चाहिए आज तो उसने कहा कि रुपया चाहिए इसलिए आप से कहा नहीं तो क्या कभी मा कहता आज की वकिल साहब की आमदनी कुल पाच रुपए ही थी उन्होंने बाकी के तीन रुपए निकाल कर हिरालाल के हवाले कर दिये देते देते उन्होंने ताकीत कर दी कि देखो सब के सब मत पी जाना घर में खर्श के लिए दे देना हिरालाल बोला नहीं, वकील साहब क्या पागल हूँ, मैं पहले घर में देकर फिर पीने जाओंगा हिरालाल चला गया, वकील साहब फिर पलंग पर लेटे, उन्हें नीन आई, उन्होंने अपने और हिरालाल के जीवन की तूलना की चतूर, सुशिल, स्री पाकरव कितना सुखी है, उसका ग्रोस्त जीवन कितना आकरशक है, वह है मामुली मुझ्शी स्री साधारन पड़ी लिखी ग्रामिन बाली का है, फिर भी ग्रोस्ती को स्वर्ग बना रखा है एक मैं हूँ शेहर के बड़े वकीलों में, पाच साथ सो मासिक तो कमा ही लेता हूँ बंगला है, मोटर है, सुंदर बगीचा है, स्त्री संस्कूरूत और अंग्रेजी में ग्राजुएट लोग तो यही समझते होगे कि मैं कितना सुखी हूँ मित्रे लोग आकर मेरी किसमत की सिराना कर जाते है, किन्तु मेरी किसमत कैसी है और कौन जान सकता है, बिना सुशील पत्नी के सब सुख होते हुए भी मनुष्य सुखी नहीं रह सकता सच्चे ग्रुस्त सुख के सामने सारे सांसरिक सुख है है वह ग्रोस्त सुक मेरे किसमत में है ही नहीं काश मैं भी किसी मामूली पड़ी लिखी स्थी से ही विवा करता और वह सुशील होती तो जीवन कितना सुखी होता यदि सुशीला नभी होती तो कम से कम बात बात में उसका तरक शास्तर तो न चलता हर बात में वो अपने विद्वत्ता की छाप तो न जमाने लगती किन्तु यहां तो बात ही और है हीरा अपने सामने मुझे कुछ समझती ही नहीं दूसरों के सामने उसे कुछ कहते मैं डरता हूं न जाने कैसा उच्छरंकुल उत्तर दे दे फिर मुझे उनके सामने लज्जित होना पड़े इसी प्रकार जितना ही मैं उससे दपता हूं वो मुझे दबाती जाती है मैं स्त्री को समान अधिकार देने का विरोधी नहीं हूं किन्तु वे इतना समझती कहा है वे अधिकार पाते ही उसका दुरूपयोग करने लगती है स्त्रीयों की कोमलता, लज्जाशीलता और नमरता बहुत आवश्चक है पर ये बाते हीरा में कहा है किन्तु इसमें हीरा का दोश दोश तो उसकी शिक्षा का है फिर मैं शिक्षा को भी दोश कैसे दू उसी की छोटी बहन मीरा भी तो एमे में पढ़ रही है इतनी सुशील, लज्जाशील है कि सिधी तरह आख उठा कर बात नहीं कर लकती कुछ नहीं, सब मेरी किस्मत का दोश है मेरी किस्मत में ग्रुहस्त सुख नहीं था फिर मुझे सुशीला पतनी कैसे मिलती उन्होंने कमला और हीरा की तुलना की कमला उन्हें साक्षात लक्षमी सी और हीरा, एहंकार, अभीमान की प्रतिमा सी जान पड़ी वह पहले ही दिन, पहले ही दुरुष्टी में कमला के रूप पर मुख्द हो गये थे आज वह उसके गुनों की बुरी-बुरी प्रशंसा कर रहे थे किन्तु इतना वह जानते थे कि जीवन में अनेक बार ऐसे उसर आये है जब इंद्रिया मनुष्य को अपना दास बना लेती है जानता हुआ भी मनुष्य अंजान बन जाता है समझतार भी ना समझ हो जाता है इसलिए वह कमला के रूप और गुनों पर मुख्द होते वे भी उससे दूर-दूर रहना चाते थे वे उस पवित्र फूल को जिसका सौरब उन्हें बहुत प्रिय था चू कर अपवित्र न करना चाते थे इसलिए वह पास भी आने से डरते थे संबव है पास पहुशकर वे चू लेने के लोग को संवरन न कर सके तो फिर उसका परिणाम क्या होगा उसके भयंकर दुशपरिणाम का काला चित्र वकिल सहाब की आखों के सामने खिच गया वे गबरा कर उठे पास ही मेच पर रखा हुआ हीरा का चित्र उठा कर देखने लगे किन्तु उस चित्र में कई बार देखने कर भी उन्हें कमला ही दिखी वे घबराकर इधर उधर करवटी बदलते रहे अंत में ये निश्य करके ही कि मैं सवेरे हिरालाल के यहां भोजन के लिए अस्विकृती भेश दूँगा न जाने कब उन्हें नीद आ गई सवेरे जब वकील साहब सोकर उठे तो दिन चड़ाया था हिरालाल अपने कई मुवकिलों के साथ वकील साहब की इंतजारी में बैठा हूँ था वकील साहब उठे कहा तो सोने से पहले उन्होंने ये निश्य किया था कि हिरालाल के घर का भोजन अस्विकार कर देंगे चाय पिते पिते महाराज से बोले कि आज मैं यहां खाना न खाऊंगा मेरे लिए न बनाना और खाना बनाना ही किस के लिए था महाराज को बिना मांगे ही चुट्टी मिल गई इधर भोजन के समय जब हिरालाल वकील साहब से पूछने आया तो उन्होंने कहा चलो वही चलके खा लेता हूं तुम भी घर रहोगे बार-बार दोडने से बचोगे हिरालाल और चाहता ही क्या था वकील साहब को लेकर अपने घर पहुचा वकील साहब घर की सफाई देखकर दंग रहे गे चोटे-चोटे दो कमरे कमला ने धंग से सजा रखे थे इतनी सफाई थी कि वह उनकी चतुराई से चकित हो गए उन्हें स्वपन में भी आशाना थी कि उनके नोगरों के रहने की कोटरी नंदन कानन बन रही है जो घर कमला सी चतुर ग्रोहनी के आलोक से आलोकित हो रहा हो उसकी तुलना नंदन कानन भी क्या करेगा वकील साहब दूसरी कोटरी में बैटे थे बीच के दर्वाजे पर एक फटी हुई साड़ी का ही सिला हुआ हलके रंग का परदा पड़ा हुआ था परदे के पीछे से वकील साहब को बार बार कमला के पैरों की पाजेब की मधूर द्वनी सुन पड़ती थी जिससे रह रहकर उनका मन चंचल हो जाता था जिन पैरों के पाजेब की मधूर द्वनी वकील साहब के रुदय को दुलाय मान किये डालती थी उन पैरों को एक बार चूम लेने के लिए उनका मन आदूर होटा हिरालाल ने आसन बिचा के पानी रखा कमला थाली परोस के लाई आहाज उसने बहुत मामूली हलके रंग की साड़ी पहन रखी थी नीले रंग में उसका रूप और भी निकर रहा था खाना बहुत सादा था चावल, दाल, रोटी और दो तरह की मामूली तरकारी थी किन्तु सादा भोजन होने पर भी बहुत स्वादिष्ट और रुचिकर था मिर्च मसाला बहुत कम था फिर भी जाने क्या था कि वकिल साब रोज से कही ज़्यादा खाना खा गए खाते खाते बोले हीरालाल, मुझे खाना इसी प्रकार का अच्छा लगता है किन्तो महाराज तो जरुष्ट से ज़्यादा मिर्च मसाला भर देता है परिणाम ये होता है कि मैं कभी भेरपेट भोजन नहीं कर पाता तुम अपनी स्रीज से कहो कि वो महाराज को भी खाना बनाना सिका दे कमला ने धीरे से कुछ कहा हिरालाल हस्ता हुआ बोला वकील साहब वह गहती है कि आप यही क्यों खालिया करे वकील साहब हसकर बोले सो यहाँ किस्मत में नहीं है सब को थोड़े ही ऐसा खाना नसीब होता है कहते कहते साहब चले गए कचहरी की देरी हो रही थी हिरा लाल भी जल्दी जल्दी भोजन करके भागा आज वह भी वकील साहब की कार में ही बैठ कर कचेली गया प्रशंसा जूटी हो या सच्छी किन्तु है ऐसी चीज जिसे सुनकर प्रसन हो जाना मनुश्य का स्वभाव है अपनी प्रशंसा के इतने बंदे पूल सुनकर कमला पूल कितना हुई हो ऐसी बात नहीं अब वह चीजे दुने उत्सा के साथ बनाती और नित्य ही कोई न कोई नहीं वस्तू बनाकर वकील साहब के लिए भेशती उसके रुदे में और कोई भाव न थे किन्तू प्रशंसा पाने की लालसा जरूर थी वकील साहब इसका दूसरा ही अर्थ लगा दे वे बार-बार सोचते की जिस प्रकार मेरे रुदे में उसके लिए प्रेम का सुत्रपात हुआ इसी प्रकार कमला के रुदे में भी तो नहीं है वे सदा इसी चिंता में वस रहते किन्तु प्रेम प्रकट करने का उन्हें कभी साहस न होता इसके अतिरिक्त वे विश्वास की जगह और विश्वास को स्तान देकर पतीत न होना चाहते थे वे अपनी इंद्रियों का दमन करके अपनी सच चरितरता पर धबाना लगने देना चाहते थे किन्तु उनी किसके टाले टल दी है इस बार जब भी हिरालाल की तनका देने लगे तो दस रुपे के स्तान पर पंदर रुपे दी और कहा हिरालाल मेरी आमदानी बढ़ गई है इसलिए तुम्हारी तनका भी बढ़ा दी है महीने से तुम्हें पंदरे रुपे मिला करेगे हिरालाल को मुमांगी मुराद मिली खुशी खुशी घराया पत्नी के हाथ पर रुपे रखता हुआ बुला कमला तुम सचमुच लक्षमी हो जिस दिन से तुम आई हो मुझे लाब ही लाब हुआ है वकील साहब मुझसे कभी सीधे बात तक न किया करते थे अब दोस्तों का सा बरताव रखते है कहा तो सदा निकाल देने की धमकी दिया करते थे कहा इस महीने से पंदरे रुपे दंखा कर दी अब तुम कहो तुम लक्षमी हो या नहीं दंखा बढ़ने की खुशी में मैं उन्हें कल की दावत दे आता हूँ जरा इस बार गहरा माल बने पाच रुपे उपर वाले खर्श कर दो परमात्मा बहुत देगा वकील साहब दूसरे दिन हिरालाल के यहाँ खाने आए आज कमला ने कही तरह की भोजन सामगरी तयार की थी हिरालाल थाली परस्वा के वकील साहब के सामने रखी रहा था कि बाहर से कुछ मौकिलों ने आवाज दी हिरालाल कमला से कह कर कि तुम वकील साहब को खिला दो मैं जरा मौकिलों को समाल लो वरना बहक जाएंगे बाहर चला गया सामने ही दूसरे वकील का घर था उसे डरता कि कही मौकिल दूसरे वकील के घरना चले जाए हीरालाल मौकिल से बाचित कर रहा था कमला वकील साहब को खाना खिला रही थी बिलकुल एकांत और सामने वही वस्तू जिसके वे भग थे वकील साहब कुछ हत्रब और चंचल से हो गए वे बोले खाना इतना अच्छा बना है कि जी चाता है बनाने वाले का हाथ चुमलू कमला कुछ न भोली उसे यह एकांत अच्छा न लग रहा था उसे वकील साहब के चेहरे की लाली और आखों की हनमत साफ दिख रही थी हाथ दुलाने के बाद कमला टौवेल देने लगी वकील साहब टौवेल लेकर कमला की और जुके कमला हाँ हाँ क्या करते है आप कहकर पीछे सर की पीछे दिवार होने के कारण जादा न हट सकी वकील साहब ने झ़रा जादा जुक कर अपने मन की कर ली ना चाहते हुए भी कमला इसका विरोध न कर सकी कुछ शंड कमला के साथ बिताने के बाद बिना कुछ कहे ही वकील साहब बाहर चले गए वकील साहब के बाहर आने के बाद हिरालाल भी खाना खाने गया आज फिर वकील साहब के साथ हिरालाल को कचेरी जाना पड़ा हिरालाल के कचरी जाने पर कमला वकील साहब के एक रुट्ट्य पर बार बार विचार करती रही उसे रह रहे कर उनके साथ साथ अपने पतन का दुख हो रहा था किन्तु उसने तो कभी सोचा भी न था कि यहां मामला इस हद तक पहुँच सकता है शाम हुई, आज वकील साहब कलब न जा सके उनका चित उदास था आज हिरालाल को कोई आमधनी भी न हुई थी वह भी पीने के लिए व्यकुल सा था वह फिर वकील साहब के पास आया वकील साहब को समझने बेदेर न लगी एक रुपया निकाल कर उसके हाथ में रख दिया हिरालाल कलारी की तरफ भागा वकील साहब दीरे-दीरे हिरालाल के घर की ओर गए जूतों की आवाज सुनकर हिरालाल के धोके में कमला ने उठकर दर्वाजा खोल दिया सामने वकील सहाब को खड़ा देखकर वो बहुत घबराई अब न दर्वाजा बन करते बनता था न खोलते वह कुछ श्यंतक दर्वाजा पकड़े खड़ी रही फिर बोली क्या चाहिए आपको वकील सहाब रुंदे हुए कंड से कंपित स्वर में बोले तुमसे माफी मांगन तो नहीं हो कमला कातर स्वर में बोली मैं नाराज हो या खुश अब पुछकर क्या होगा यह तो आपको पहले ही पूछना चाहिए था फिर भी मैं आपसे पूछती हूँ आखिर हट से क्या लाब है फिर मेरी और आपकी दोनों की जिन्दगी बरबाद हो जाएगी वैसे आ आज जो कुछ भूल हो गई उसे तुम क्षमा करो तुम्हारी इच्छा के विर्दु मैं तुम्हें कभी हाथ ने लगाऊंगा रही तुम्हारे जीवन बरबाद होने की बात सो मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि मैं हिरा लाल को कभी किसी हालत में अलग न और तुम्हारा जीवन मेरे जीते जी कभी बरबाद नहीं हो सकता कमला ने दीन भाव से पूछा फिर भी ये कहा तक उचित है कि जो आदमी आपका विश्वास करे उसके साथ अविश्वास करे कभी इन्हें जरा भी शक हुआ तो मेरे और आपके विशे में क्या सूचेंग वकील साथ बुले कमला शक होने ही कैसे पाएगा कहते उठकर पास खड़ी हुई कमला का उन्होंने गाड़ा अलिंगन कर दिया और उसी शाम उनका पतन हो गया इस बात से कमला को जो कुछ दुख था वो तो था ही वकील साथ भी अपने कुरुत्य से संतुष्ट न थे न ज यह करम महीनों चलता रहा किन्तु हिरालाल कुछ भी न जान सका देरे देरे कमला को गर्ब के लक्षन प्रकट हुए विबा को नौ साल हो चुके थे इतने दिन बाद ही सही हिरालाल ने उम्मिच छोड़ सी दी थी किन्तु जब उसे मालूम हुआ की कर्मला गर्बवती है त इसने मनहीमन सोचा वकील साहब के यहां लड़का हुआ तो इधर भी इश्वर ने भीज़ दिया इसमें क्या रहस्य है बेचारा हिरालाल न जानता था एक दिन हिरालाल भोजन के पाद रुपया लेकर कलारी की तरफ चला रास्ते में उसका एक लेंदार मिल गया उसने हिर आलाल से करीब 10 रुपय लेने थे हिरालाल को देखते ही उसने 10 तो सिधी सिदी सुनाई और रुपय चीन लिए अब कलारी जाके हिरालाल करता तो क्या करता लाचार घर की तरफ लौड़ पड़ा घर आकर अपने घर में उसने वकील साहब को बैठा पाया अपने घर में वक के लिए पुछा करते थे आज जब मुझे घर में धंका खाना न मिला तो पहले ही से खापी कर बैट गए हिरालाल बोला अरे तो और बन जाएगा वकील सहाब उसने पत्नी को वकील सहाब के रिए कुछ बनाने का इशारा किया वकील सहाब रोकते हुए बोले नहीं नहीं आप के रुदे में कुछ आशा का संचार हुआ इस समय मदीरा से अधिक आकरशक कोई दूसरी चीज दुनिया में उसकी दुरुष्टी में न थी पुला चड़ाता कैसे वकील सहाब एक साला लेंदार मिल गया रुपिया ही चीन लिया फिल्म फिर में कलारी तक नहीं गया जाके वकील सहाब बोले मेरे पास चुट्ट्या रुपया नहीं है और दुम्हें रुपया देते हुए डर लगता है नशे के जोक में न जाने कितने का पी आओ हिरालाल बोला नहीं सरकार ऐसा भी कही हुआ है मैं तो उतना ही पीता हूँ मेरी तो खुराक ही उतनी है बस एक रु हिरालाल जब आख से उजल हुआ तो कमला का आलिंगन करते हुए वकील सहाब बोले तुम इस शरावी की दास हो कमला यदि बदलने का कानून होता तो मैं हीरा को देके तुम्हें ले लेता हीरा हिरालाल के साथ भले कुछ न रहती पर तुम्हारे सरीखा सुखी तो दुनिय में कही डूढने से भी न मिलता न कमला कमला ने उत्तर कुछ न दिया विदाई की अंतिम चाप कमला के हुटो पर लगा कर वकील सहाब अपने घर आए कमला के गर्प का पाश्वा महीना चल रहा था हिरालाल खुब पी के लोटा लोटकर साड़े तीन रुपे कमला के सामने फेक दिये फिर वकाट पर बेहुश गिर पड़ा आज उसने दुनी चड़ा ली ती देरे देरे हिरालाल को अपनी स्त्री और वकील सहाब के चरितर के विशय में कुछ-कुछ संदे होने लगा किन्तु कुछ भी कहने की हमत न पड़ती जब तक वह अपनी आग से कुछ न देख ले कैसे कहे लेकिन इस विचार मातर से ही उसका रुदय बड़ा विचलित हुआ वह अब ज़्यादा पीने लगा किन्तु इस पर भी उसे शांती न मिलती वह बड़ा व्यथित और घबराया सा रहता एक दिन वह कमला से बोला कमला जाने क्यों मुझे तुमारा वकील साथ इतना मिलना जुलना पसंद नहीं आता कमला ने कहा मैं तो उनके घर मिलने चाती नहीं तुम उन्हें मना कर दो मैं उनसे कभी न मिलूगी हिराला निरुत्तर हो गया वकील साथ को रोकने का उसमें साहस न था उसने सोचा मकान ही बदल दू तो अच्छा रहेगा वह मक कि तलाश में चला रुपए लेकर कलारी की तरफ जाने की इरादे से निकला किन्तों कुछ की दूर जाने पर उससे कुछ मौकिल मिल गए वह उन्हें लेकर लोड़ पड़ा बंगले पर आने पर मालुम हुआ कि वकिल साब कलब गए है मौकिलों से बाचीत करके पाच पहना था इसलिए जुदो की आवाज नहीं बाहर बरादम्दे में पहुचकर उसने देखा कि सामने का दर्वाजा बंध है अंदर से वकिल साब और कमला के हसने की आवाज आ रही थी वह चुपचाप कुछ चंट तक खड़ा रहा उसने सुना कमला कह रही थी लड़का हो या लड़की है तो तुम्हारा ही उसकी पूरी सिम्मेदारी तुम्ही पर रहेगी मैं यह न देख सकोंगी कि तुम्हारा बच्चा मोटर पर बैट कर स्कूल जाए और दूसरा पैर घसीटता हुआ जाए वकील सहाब बोले पगली हुई हो तुम्हें भी यहा न रहने दू कहीं भी रहूंगा कमा खाऊंगा हो न तैयार इस बात के लिए कमला हस पड़ी हीरा लाल अधिक न सुन सका संताफ सिवा पागल सा हो रहा था उसने जोर से एक ठोकर दरवाजे पर लगा दी दरवाजा अंदर से बन था वो भाग शंबर भी न ठहर सका तेजी के साथ आहात इसे ही करते थे किन्टु हिरा लाल के इस प्रकार अच्छानक लापता हो जाने से संधे करने में कोई संधे का कारण न रह गया था एक सखी ने कुछ गूलमाल करके हिरा देवी को भी लिखा यह भी लिखा कि वह फौरन चलिया है इसके एक दिन पहले हिरा देवी को पत्ती उसी दिन रात की ट्रेन से वरवाना हो गई उनके पहुशने से 15 दिन पहले में ही एक कमरे में कमला को कन्या हुई थी हीरा देवी के इस प्रकार अचानक पहुशने की वकील सहाब को संभावना न थी वो किंक करतब ये मुड़ से हो गए उनकी समझ में ही न आया की क्या करे के पहुशने के कुछ की गंटे बात हीरा देवी ने देखते ही देखते कमला को बच्ची समयत बंगले से बाहर निकाल दिया बंगले से निकलने के निकलते समय कमला वकील सहाब के दबतर की तरफ मुड़कर बोली मुझे उन कोटरी में से एक में रहने दो मैं इतना नन्ना सा बच्चा लेकर कहा जाओ फिर मुझसे चला भी तो नहीं जाता वो अपनी बात पूरी भी न कर पाई थी कि अच्छानक हीरा दे भी आ गई डाट के बोली सीधी निकल जाओ मेरी इच्छा के विरुद्ध तो अहाते में पैर भी नहीं रख सकती वकील सहाब बुद्ध की नाई बैठे रहे उनसे कुछ भी करते न बना उन्हीं की आग के सामने जिसे उन्होंने इतना आशवासन दे रखा था वही कमला गिरती पड़ती किसी प्रकार बंगले से बाहर चली गई किसी को उस पर दयाना आई किसी ने उसे शरण न दी अपने पाप के फल को रुदे से लगाए संताप के आसू बहाती हुई कमला निरुदेश बहाँ से चली जा रही थी आप सुन रहे थे सुबद्रा कुमारी चौहान की कहानी कान के बुंदे कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और हमारे चैनल पर प्रसिद्ध लेखकों की हिंदी कहानिया सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद